Hi friend, welcome to game of innings. सबसे पहले बात कर लेते हैं द रॉक, सेथ रॉलिंस और कॉडी रूट्स के एलिमिनेशन चैम्बर स्टेटस के बारे में। ये वहाँ दिखने वाले हैं या नहीं दिखने वाले हैं। चैम्बर जो कि ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में होने वाला है। अब काफ़ी टाइम पहले ऑस्ट्रेलिया ने ये कंफर्म करा था कि रॉक पर्थ के एलिमिनेशन चैम्बर में होने वाले हैं। हालांकि वो वहाँ क्या करेंगे ये अभी कंफर्म नहीं है। हाँ, पहले ऐसे रूमर्स थे कि रॉक ग्रेसन वॉलर इफेक्ट में दिखेंगे, बट हाल ही में डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने ये कंफर्म कर दिया है कि कॉडी रूड्स और सेथ रॉलिंस दोनों ग्रेसन वॉलर इफेक्ट शो में होने वाले हैं एलिमिनेशन चैम्बर पेपर व्यू में। यानी कि रॉक को लेकर जो रूमर्स थे वो ग्रेसन वॉलर इफेक्ट में दिखेंगे, वैसा तो नहीं होने वाला है, बल्कि कॉडी रूड्स और सेथ रॉलिंस वहाँ दिखने वाले हैं। अब सवाल ये कि रॉक का क्या, वो एलिमिनेशन चैम्बर में होंगे या नहीं होंगे, वो वहाँ मैच लड़ते दिखाई देंगे या नहीं लड़ते दिखाई देंगे। तो मुझे लगता है मैच मैच तो वो लड़ते हुए नहीं दिखाई देंगे, क्योंकि रेसलमेनिया से पहले उन्हें मैच में डाल के डब्ल्यू डब्ल्यू ई रिस्क तो लेने से रही। इसलिए हो सकता है कि Rock Grayson Waller effect show में आके कॉडी रूड्स और सेथ रॉलिंस को कन्फ्रंट करें, इनके बीच प्रोमो वॉर दिखे, जिससे शायद रेसलमेनिया 40 की पिक्चर क्लियर हो सके। वहीं ये तो तय है कि रॉक रेसलमेनिया 40 में मैच लड़ेंगे, वो भी शायद टैग टीम मैच, तो उसका बिल्डअप डब्ल्यू डब्ल्यू ई यहाँ से दिखा सकती है। वहीं कुछ रूमर्स ऐसे भी हैं कि रॉक वर्सेस सेथ रॉलिंस भी हो सकता है रेसलमेनिया में, तो उसके लिए तो रॉक को फिर एलिमिनेशन चैम्बर जीतना होगा और चैम्बर में कॉम्पीट करना होगा, जिसके चांसेस अब थोड़े कम नज़र आ रहे हैं। वहीं हो सकता है कि एलिमिनेशन चैम्बर में इनके बीच छोटा मोटा ब्रॉल वगैरह देखने को मिल जाए। अब वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, और हाँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक करे बिना बिल्कुल ही मत जाइएगा। वहीं हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं Roman Reigns, Cody Rhodes, Seth Rollins, Rock या यूं कहूं पूरे ब्लड लाइन के बारे में। देखिए, कॉडी रूड्स ने रॉयल रंबल जीता, उसके बाद रोमन रेंस की तरफ इशारा करा, फिर रोमन रेंस को रॉक ने कन्फ्रंट करा, तो सामने ये आया कि Roman Reigns versus Cody Rhodes नहीं होगा, रॉक वर्सेस रोमन रेंस होगा रेसलमेनिया 40 में। वहीं दूसरी side Seth Rollins Cody Rhodes को मना रहे थे कि भाई मुझे चैलेंज कर दे, मुझे चैलेंज कर दे। अब आई प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें कॉडी रूड्स ने रोमन रेंस को चूज करा और ये मैच ऑफिशियल हो गया रेसलमेनिया 40 के लिए। इसी दौरान रॉक ने कॉडी रूड्स पर थप्पड़ भी जड़ दिया, जिसमें सेथ रॉलिंस भी कॉडी रूड्स की साइड से चढ़ पड़े थे। अब आजकल सेथ रॉलिंस और कॉडी रूड्स में ज़्यादा यारी दिख रही है। वहीं डब्ल्यू डब्ल्यू ई में कुछ भी परमानेंट नहीं है। कुछ टाइम पहले सेथ रॉलिंस और कॉडी रूड्स के बीच ज़बरदस्त फ्यूड देखने को मिली थी, लंबी फ्यूड थी, वो सब भुला के दोनों ब्लड लाइन के खिलाफ हो गए हैं। वहीं क्या सेथ रॉलिंस वाकई कॉडी रूड्स का साथ देंगे, ये एक बड़ा सवाल है। अब हमें ये बात भी याद रखनी चाहिए कि स्मैकडाउन पे जब कॉडी रूड्स ने रोमन रेंस को कन्फ्रंट करा तो उन्होंने कहा था कि सेथ रॉलिंस ने मुझे कहा है कि मैं उसे चैलेंज करूं, बट मुझे रोमन तेरा टाइटल चाहिए क्योंकि मेरे फादर से ये टाइटल ले लिया गया था मेडिसिन स्क्वायर गार्डन में, तो उनका सपना पूरा करूंगा। अब कहीं ना कहीं कॉडी रूड्स ने सेथ रॉलिंस को ऑफर ठुकरा दिया। वहीं रोमन रेंस ने सेथ रॉलिंस को नंबर दो कह कह के काफ़ी बार टारगेट करा है। तो यहाँ हमें एक ट्विस्ट देखने को मिल सकता है कि सेथ रॉलिंस मीठी छुरी बन रहे हों और वो कॉडी रूड्स को ही भारी पड़ जाएं। हाँ, सेथ रॉलिंस रेसलमेनिया 40 में कॉडी रूड्स के मैच के दौरान कॉडी रूड्स पे ही टर्न करते हुए दिखाई दे सकते हैं।
ऐसा होगा तो ये सेथ रॉलिंस का बड़ा हील टर्न होगा और एक बार फिर से कॉडी रूट्स के हाथ से बड़ी अपॉर्चुनिटी निकल जाएगी। कहने का मतलब ये है कि सेथ रॉलिंस रोमन रेंस का टाइटल सेव करवाते हुए दिखाई दे सकते हैं। अब बात तो ये है कि फैंस ये बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। वहीं मुझे अभी भी नहीं लग रहा है कि रोमन रेंस रेसलमेनिया 40 में टाइटल हारेंगे। वो इसलिए क्योंकि रोमन रेंस का इतना लंबा title reign W W E predictable तरीके से तो एंड करवाने से रही, क्योंकि सबको लग रहा है कि कॉडी रोड्स ने लगातार दूसरी बार रेसलमेनिया में रॉयल रंबल जीत के रोमन को चैलेंज कराया है, तो वो तो रोमन रेंस को इस साल पक्का हराने वाले हैं। तो मुझे लगता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई रोमन रेंस को ऐसे हराए जिसकी फैंस को भनक भी ना हो। वहीं रोमन रेंस हल्क हॉगन के टाइटल रेन को तोड़ने के काफ़ी नज़दीक हैं। काफ़ी नहीं, मतलब सितंबर तक अगर वो टाइटल रखते हैं तो वो हल्क हॉगन का रिकॉर्ड तोड़ देंगे। ऐसा मौका बार बार आएगा नहीं। अब रोमन रेंस यहाँ तक आए हैं तो ये पॉसिबिलिटीज़ हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई रोमन रेंस को चैंपियन बनाए रखे। अब देखना ये होगा कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई ऐसा कैसे करती है। तो सेथ रॉलिंस एक बड़ा नाम बन सकते हैं उनको टाइटल रिटेन करवाने में। वहीं काफ़ी लोगों का ये भी मानना है कि रोमन रेंस को डिथ्रोन करने वाले कोई हैं तो सेथ रॉलिंस ही हो सकते हैं, क्योंकि वो डिजर्व करते हैं, क्योंकि रोमन रेंस सेथ रॉलिंस को आज तक नहीं हरा पाए हैं। वहीं चांसेस हैं कि सेथ रॉलिंस एलिमिनेशन चैम्बर के विनर के खिलाफ और Roman Reigns versus Cody Rhodes के बीच मैच नाइट टू में ही होगा, अगर इनके बीच टैग टीम मैच होता है तो। और बताया जा रहा है कि शायद सेथ रॉलिंस रेसलमेनिया में अपना टाइटल हार जाएं और फिर वो रेसलमेनिया में ही कॉडी रूट्स पर टर्न कर जाएं। अब क्या होगा क्या नहीं उसका तो हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं। वैसे जो होगा बड़ा होने वाला है, कुछ बड़ा इंटरेस्टिंग ट्विस्ट देखने को मिलेगा। तो ये था आज की इस वीडियो में। उम्मीद है वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। यहाँ तक वीडियो देखिए और लाइक नहीं करिए तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.